Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ज़्यादा टेस्टी kulfi ki recipe. आपने जैसे कि मटके वाली kulfi ज़रूर खाई होगी एक बार, गर्मियों में सभी लोग खाते हैं। आज मैं वही रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। आप घर में बिल्कुल मटके वाली kulfi बना सकते हैं बहुत आसानी से, साथ में बहुत कम इंग्रेडिएंट्स लगेंगे आपको घर में और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। आप चाहें तो ये आराम से दो दिन तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। टेस्ट एकदम बढ़िया मिलेगा आपको, जैसे कि मटके वाली kulfi में मिलता है। तो आप ये एक बार अपने घर में बना के जरूर ट्राई करिएगा, गर्मियों में तो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये रेसिपी। तो चलिए ये मटके वाली kulfi बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने लिए एक कढ़ाई, इसमें हम डाल देंगे एक लीटर दूध। आपको जितनी क्वांटिटी में kulfi जमानी हो उस हिसाब से आप यहाँ पे दूध ले सकते हैं। अब हम दूध में एक उबाल आने देंगे। हाई मैंने फ्लेम को रखा है और यहाँ पे ये देखिए हाई फ्लेम पे एक उबाल आ चुका है दूध में, यानी कि दूध जो है वो पक चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा गाढ़ा करेंगे। गाढ़ा करने के लिए हम यहाँ पे मिला रहे हैं कस्टर्ड पाउडर। तो आप चाहें तो यहाँ पे आइसक्रीम पाउडर, कॉर्नफ्लोर कुछ भी मिला सकते हैं। मेरे पास कस्टर्ड पाउडर है, ये भी दूध को गाढ़ा करने में हेल्प करता है। तो थोड़ा सा दूध डाल के इसको हम मिक्स कर लेंगे। अगर लम्स पड़ जाए तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि बाद में इसे हम मिक्सी में पीस के भी यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा ये कस्टर्ड का घोल बनके तैयार है। इसे हम ऐड कर देंगे दूध में और अब इसे हम मिक्स करेंगे और थोड़ा सा दूध को गाढ़ा होने देंगे। इससे दूध बहुत आराम से गाढ़ा हो जाता है। आपको इसमें कोई भी अलग से मिल्क पाउडर वगैरह डालने की जरूरत नहीं पड़ती। और ये देखिए दूध गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक इलायची और इसके बाद डाल देंगे दो चम्मच खोया। तो यहाँ पे जो खोया है उसे मैंने एक बार ग्रेट कर लिया, यानी कि घिस लिया है, बाद में हम इसे यूज कर रहे हैं। इससे ये जो खोया है वो इकट्ठा नहीं होगा दूध में, अलग-अलग रहेगा और टेस्ट पूरे दूध में एकदम बढ़िया से फैल जाएगा। और ये देखिए थोड़ी देर हमने दूध को और खोया को एक साथ पका लिया। आपको देख रहे होंगे छोटे-छोटे टुकड़े हो गए हैं पूरे में। अब बस इस स्टेज पर हम यहाँ पे डाल देंगे चीनी। तो चीनी जो है बिल्कुल हम लास्ट में डाल रहे हैं, वरना चीनी दूध के साथ पकती है तो वो काफी ज्यादा मीठी हो जाती है, फिर चाशनी जैसा लगने लगता है और दूध भी पतला हो जाता है। इसीलिए चीनी बिल्कुल एंड में डालें जब दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाए। और ये देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, दूध भी गाढ़ा हो गया। अब हम यहाँ पे डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैं डाल रही हूँ बादाम, जिन्हें मैंने बहुत बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे काजू भी डाल सकते हैं, चिरौंजी भी डाल सकते हैं, जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हो वो डाल सकते हैं। और ये हमारा मिक्स तैयार है। गैस के फ्लेम को मैं ऑफ कर रही हूँ और इसे हम रख के ठंडा कर देंगे, बाद में मोल्ड में फिल करेंगे।
और यहाँ पे ये देखिए हमारा ये दूध का मिक्स एकदम बढ़िया से ठंडा हो गया। अब यहाँ पे हमने लिए हैं kulfi वाले मोल्ड, उसमें हम ये फिल कर देंगे। तो आप चाहें तो यहाँ पे ग्लास भी ले सकते हैं, कटोरी वगैरह भी ले सकते हैं, जिसमें भी आपको आइसक्रीम जमानी हो वो आप यहाँ पे यूज करें। अब यहाँ पे एल्यूमिनियम फॉइल से इन्हें हम कवर कर देंगे। ये देखिए इससे बर्फ नहीं पड़ती है हमारी kulfi में। और यहाँ नाइफ से थोड़ा सा हम कट लगाएंगे और अब यहाँ पे लगा देंगे हम आइसक्रीम की स्टिक्स। तो ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती हैं और आपके पास अगर आइसक्रीम के मोल्ड हो उसमें भी आप जमा सकते हैं। अब हम इन्हें रख देते हैं आठ घंटे के लिए फ्रिज में और आठ घंटे हो चुके हैं। तो ये देखिए हमारी kulfi एकदम तैयार है, परफेक्ट जमी है। मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए अब हम थोड़ा सा ये इसे रब करेंगे और ये एकदम आसानी से निकल आएगी। ये देखिए जैसे ये निकल आई तो बहुत ज्यादा बढ़िया हमारी kulfi बनी है, एकदम सॉफ्ट बनी है, एकदम बढ़िया टेक्सचर आया है, जैसे आप देख सकते हैं एकदम क्रीमी, बिल्कुल भी बर्फ नहीं पड़ी है। ऊपर से इसे हम गार्निश करेंगे थोड़े से बादाम के साथ, जिससे ये देखने में और भी ज्यादा बढ़िया लगेगी। तो फ्रेंड्स आप इन गर्मियों में ये kulfi बना के जरूर ट्राई करिएगा, बहुत आसान है बनाना। जैसे कि आपने देखा केवल तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए जो कि आराम से हमारे घर में अवेलेबल रहते हैं। तो आप एक बार ये kulfi बना के जरूर ट्राई करें, आपकी फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगी। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।